तो दोस्तो आज की वीडियो में मैं आप से डिस्कस करने वाला हूँ कि क्या 12th की क्लास 8 से पास करने के बाद क्या जो DPT का जो कोर्स है उसे किया जा सकता है के नहीं हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हूँ एजुकेशनल वर्डस्टर चैनल तो दोस्तो आज की वीडियो में मैं आप से डिस्कस करने वाला हूँ DPT कोर्स के बारे में और दोस्तों अगर अपने 12th की क्लास को पास कर लिया है और अगर आपको जह जानना है कि 12th की क्लास को पास करने के बाद आखिर कौन-कौन से कोर्स होते हैं तो मैंने उन वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है आप इस वीडियो के खत्म होने तो मैं आपको बताना जाता हूँ, जी नहीं, आप 12th की क्लास आट से पास करने के बाद आप जो DPT का जो कोर्स है, उसे आप नहीं कर सकते हैं, अगर मैं आपसे DPT कोर्स का eligibility criteria आपसे में discuss करूँ तो eligibility criteria दोस्तों जय कहता है कि आपको जो 12th की क्लास है, उसे आपको पास करनी प पढ़ेगी, जिसमें आपको physics, chemistry और जो biology का जो subject है, वो आपको compulsory पढ़ना ही पढ़ेगा, तो 12th की क्लास आपको PCB के subject के साथ पास करने के बाद आपको इस course में admission मिल जाएगा, तो अंत में दोस्तों मैं आपको इतना बताना चाहता हूँ कि आप 12th की क्लास 8 से पास करने के आपको उप्राफ्त हुई होगी, और अगर आपको किसी भी प्रकार का कोई doubt है, तो दोस्तों आप नीचे मुझे comment box में comment करके पूछ सकते हो, नहीं तो आपको इस video के description में और भी कई सारे courses के बारे में videos मिल जाएंगी, आप उन्हें बाद जाकर भी देख सकते हो, तो अंत को subscribe करना मत बूलना